नमस्कार, मैं हूं आकिब जावेद और आप देख रहे हैं the boss news. अभी जो राजनीति बिहार की है वो काफ़ी जो है गर्म माहौल है और सभी लोग अपने अपने विधायक को जो है, जितने भी दल के लोग हैं, चाहे वो BJP हो, JDU हो या राजद हो, सभी लोग अपने अपने विधायक को जो है बिल्कुल बंद कमरे में रखना चाह रहे हैं। और साथ साथ जो है मैं आपको बता दूं कि BJP जिस तरह से गया में रखे हुई थी अपने विधायक को, राजद अपने आवास पर रखे हुई है, कांग्रेस हैदराबाद भेज दी थी। इसी संदर्भ में आज फिर चर्चा करेंगे कि क्या खेला होगा, क्या किसको किसको डर सता रही है, बिहार में क्या होने वाला है, इसी बीच पर हम चर्चा करेंगे। हमारे साथ ritesh ranjan जिला उपाध्यक्ष BJP के हैं, साथ साथ जो है helal ashraf जी यहाँ पर मौजूद है, आप देखिए तस्वीर के माध्यम से, ये भी जिला उपाध्यक्ष हैं राजद के। हम इन दोनों से बात करेंगे कि किनको डर सता रहा है और किनकी सरकार कल बनेगी, इसी पर चर्चा करेंगे। क्या लगता है सर, जिस तरह से आप विधायक वगैरह को भेज दिए हैं गया, डर सता रहा है क्या?
देखिए, सबसे पहले तो हम आपको ये बताना चाहेंगे कि BJP का कोई विधायक गया जो है इस फ्लोर टेस्ट के लिए नहीं गया। वहाँ प्रशिक्षण शिविर जो पूर्व से निर्धारित था, जो कार्यक्रम था, उसके तहत वो लोग गया गए हैं और उसी क्रम में जो है आज प्रशिक्षण खत्म हुआ, वहाँ से वो वापस आएंगे। BJP का एक भी विधायक कहीं हिलने डुलने वाला नहीं है। ये सैद्धांतिक पार्टी है, विचारधारा की पार्टी है, यहाँ इस तरह का कुछ नहीं होता। ये सारा खेल जो है RJD में होता है और RJD का जो है अब युग समाप्त हो गया है। वो लालटेन युग है, लालटेन का तेल भी खत्म हो गया है, अब कुछ बचा नहीं है। और ये लोग जो है समझिए अभी जो कर रहे हैं, जैसे अपने आवास पर ये लोग जो है सारे विधायक को जैसे लोग एक कैद खाने में रखता है उस तरह से रख रहे हैं और इन लोगों को पता है कि आगे होना होना क्या है।
तो कैद खाना में भी तो चिड़िया को रखा है तो डर से ही ना भाई, कहीं बाज आकर के ना उड़ा ले जाए।
हाँ, तो सिर्फ कहने को शेर हो जाएंगे तो नहीं ना होगा। अगर उनको विधायक पे विश्वास है तो इस तरह से एक जगह रखने का कोई तुक नहीं बनता है।
इस संदर्भ में क्या कहना चाहेंगे आप, जिस तरह से बता रहे हैं कि भाई कहते हैं शेर हैं और पिंजड़ा में रखते हैं अपने विधायक को?
आपको क्या लगता है कि ललटनिया शेर नहीं होता है क्या? अरे भाजपा का काम है प्रोपेगेंडा उड़ाना, उनको उड़ाने दीजिए, ये जुमलेबाज पार्टी है। हमारा फंक्शन था, रात इनवाइट किया गया सारे विधायक को, tejashwi yadav के तरह से सब आए, एक छत के नीचे बैठे, जश्न मना, खाना पीना चला। वो तो अच्छी बात है, घरेलू संबंध है, घर प्यार इसको कहते हैं। अब ये गया में है तो इनको पूर्व सेमिनार पहले से निर्धारित था, क्योंकि ये तो BJP में होता है, कुछ भी अगर होता है तो पूर्व आ जाता है।
मैंने इलेक्शन आया तो सेमिनार नजर आने लगा।
हाँ, नजर आने लगा। और जहाँ तक इन्होंने, इनको हम बहुत बहुत बधाई देते हैं कि राजद का तेल खत्म हो गया, लालटेन का बिहार में समाप्त है। तो जरा रितेश जी से पूछिए कि बिहार में एक नंबर पार्टी कौन है अभी, किसके पास ताकत ज़्यादा है और विधायक की संख्या किसके पास ज़्यादा है। हम मुकेश सहनी का विधायक खरीद करके नहीं लाए हैं। अख्तरुल इस्लाम के विधायक जो हमारे यहाँ आए अपने मर्जी से आए, और वो अब उसका हम लोगों ने स्वागत किया। मुकेश सहनी के तो विधायक को इन्होंने खरीद के मंगा लिया।
क्या कर रहे हैं, मुकेश सहनी के विधायक को तोड़ दिए।
अच्छा अच्छा एक एक बात बताइए कि अभी लोकसभा का समय है, अगर लोकसभा पे चर्चा करिए तो RJD के पास कितने सांसद हैं? एक भी सांसद नहीं RJD का। जिस पार्टी को ये नंबर वन की पार्टी बता रहे हैं, लोकसभा में उनके एक सांसद नहीं है।
अच्छा, कहीं ना कहीं लगता है कि nitish kumar इसी डर से BJP के साथ तो नहीं चले गए?
देखिए, हमने आपके चैनल पे पहले भी कहा था कि क्या सारा घटनाक्रम है, और वो हमने उस समय बताया था जिस समय इसका आकलन किया जा रहा था, और वो सारा शत प्रतिशत वो सच साबित हुआ। nitish kumar को देखिए, nitish kumar के जो वोटर हैं, आप उस वोटर की मानसिकता समझिए, वो भाजपा मानसिकता का वोटर है। विपरीत धारा में nitish kumar को फंसा ले गए थे लोग, और जिस तरह से nitish kumar वहाँ अनकंफर्ट फील कर रहे थे, जिस तरह से चारों तरफ लॉ एंड ऑर्डर ख़राब हो गया, उससे लग रहा था कि nitish kumar, और मैंडेट भी किसको मिला था 2015 का जो मैंडेट मिला वो किसको किसको मिला था? जदयू और भाजपा का कंबाइंड था, पब्लिक ने उसको वोट दिया, एक तरह से पुनर्वापसी हुई और nitish kumar एक अच्छे जगह पे आए।
क्या कह रहे हैं कि लॉ एंड ऑर्डर आपके राज्य में जो खराब हो गया था, बताइए।
अब भाई तो अभी के इसका पूरा डाटा निकालिए कि लालू जी के समय में कितना अपनी बेटियों का बलात्कार होता था और भाजपा के राज में कितना होता था। तो लालू राज में अगर कहीं पर इस तरह का घटना होता था तो क्रिमिनल पब्लिक के द्वारा होता था, और आज के दौर में भाजपा के विधायक ही करते हैं, भाजपा के लोग करते हैं, सब सब कुछ भाजपा के लोग। भाजपा को बेटी से कोई मतलब नहीं है, ये दुनिया जानती है, इसमें हम क्या बोलेंगे। और रितेश जी को तो हम बधाई देने वाले थे, हमको उम्मीद था कि 2025 में ये बख्तियारपुर के भाजपा के उम्मीदवार होंगे, लेकिन nitish kumar के चल जाने से इनका सीट बिल्कुल समाप्त हो गया है और इनको अब कोई दूसरा रास्ता देखना होगा। अब बेहतर है कि राजद ज्वाइन कर ले, हो सकता है इनका गुजारा हो जाए।
राजद ज्वाइन करने के लिए आपको बोला जा रहा है।
अच्छा अच्छा ए, एक बात बताइए, इनकी मना स्थिति या राजद के लोगों की क्या स्थिति रह गई है? आप सोचिए क्या कि जिस तरह से nitish kumar और BJP, बिहार में तो ये तय है कि 2025 हो या 2024 हो, कि जब दो पार्टी एक जगह होती है तो तीसरा पार्टी साइडलाइन धर लेता है। राजद सत्ता में जो है, ठीक है, राजद को वोट बैंक है, इससे हम इनकार नहीं करते, लेकिन राजद का जो स्थिति होता है प्रशासन में आने के बाद, सत्ता में आने के बाद, उस स्थिति से चारों तरफ एक भय का माहौल व्याप्त हो जाता है। और उस कारण से आज सोचिए क्या कि अपने जहाँ पे रखे हैं सब विधायक को, कोई विधायक जो है वो गिटार बजा रहा है, कोई कुछ कर रहा, कर रहा है, इसके अलावे अब उनके पास काम भी कुछ नहीं बचा है। अब क्या काम बच गया है?
लेकिन वो तो शांति में बैठे हैं, वो तो कहते कि खेला करेंगे।
और अरे खेला आपको हम बता देते हैं, खेला करेंगे नहीं, ये गालिब का एक शेर है कि खुद को बहलाने के लिए ख्याल अच्छा है गालिब, उसी गलतफहमी में ये लोग हैं, ये लोग समझ रहे हैं कि इनकी स्थिति क्या है। और आप सोचिए nitish kumar जैसे लोगों को आप जो है सत्रह माह भी ठीक से नहीं रख पाए, आप आप रख नहीं पाए उसको और शा, शासन सत्ता को आप चला नहीं पाए ढंग से। आज स्थिति ये है कि आपकी स्थिति कहीं नहीं रह गई है। पूरा प्रशासन, शैक्षणिक व्यवस्था, सारा चीज़ चौपट हो गया बिहार में। आज है क्या कि BJP और narendra modi जी का जो आदरणीय प्रधानमंत्री का जो पूरे भारत में प्रभाव है, आपको क्या लगता है कि उस प्रभाव जनता बोल रही है, विपक्ष बोल रहा है, इन लोगों का जो सूत्रधार थे nitish kumar सूत्रधार ही थे ना, पूरा देश दुनिया घूम करके विपक्ष को एकजुट करने में, उस सूत्रधार को ये लोग नहीं बचा पाए, उस सूत्रधार का अपमान किया इन्होंने। जितनी बैठक हुई इनको जो है संयोजक कोऑर्डिनेटर तक नहीं बनाया, जो आदमी सूत्रधार हो उसको कोऑर्डिनेटर नहीं, और सीट पे कोई शेयरिंग की चर्चा नहीं। nitish kumar जो फील कर रहे थे, जो महसूस कर रहे, ये होना तय था। और आप देख लीजिएगा 2024 में जो है बिहार में 40 सीट में हम आपके चैनल के माध्यम से कह देते हैं, और इस चैनल को अगर संभव हो तो उस समय भी आप दिखाइएगा, पिछले बार उनचालीस सीट था, इस बार 40 में, ठीक है, हम उनचालीस नहीं लेकिन हम एक सही आकलन देते हैं, 38 प्लस सीट रहेगा। एक आध सीट इधर उधर हो जाए तो अलग बात है, नहीं तो समझिएगा कि हम लोग इसकी संभावना जताते हैं कि एक भी सीट राजद के हाथ में लोकसभा का नहीं जाने वाला है। और राजद के वोटर से भी मेरी बातचीत होती है, हम लोग ग्राउंडेड हैं और ज़मीन पर जाते हैं, वो भी लोग कहते हैं कि नहीं, केंद्र में जो है narendra modi ही चलेगा, दूसरा कोई नहीं चलेगा। अभी तो ये लोग एक प्लेटफॉर्म पर एक जगह नहीं हो पाए हैं, कहीं कोई किसी का तालमेल नहीं है। ममता ममता बनर्जी कुछ बोल रही है, केजरीवाल कुछ बोल रहे हैं, और nitish kumar तो सारा खिचड़ी पकाने का सब कुछ खत्मे कर दिए, उधर से इधर चले आए। तो इस स्थिति में हमको नहीं लगता कल
वो इधर से इधर चले आए कि आप लोग ले गए?
नहीं ले नहीं गए, ले नहीं, देखिए वो विचारधारा मैंडेट सब सेम था। BJP ने सही है, amit shah जी जैसे लोगों ने कहा कि दरवाज़ा BJP के लिए बंद है, लेकिन राजनीति जो है परिस्थिति पर निर्भर करता है। परिस्थिति बिहार की ऐसी हो गई थी, अगर उनको हम nitish kumar को वहाँ छोड़ देते तो दिन प्रतिदिन जो है स्थिति और ख़राब हो जाती, लॉ एंड ऑर्डर ऑर्डर और ख़राब हो जाता था। एक तरह समझिए BJP ने त्याग किया, BJP को इसका बहुत लाभ नहीं है। nitish kumar के सत्रह सांसद अभी हैं और ये सत्रह सांसद का उन्होंने एक एक लोगों से बातचीत की थी। आखिर nitish kumar को क्यों बातचीत की जरूरत महसूस हुई और सबों ने कुछ ना कुछ कहा होगा जो ये डिसीजन हुआ। सत्रह सांसद को सुरक्षित करने के लिए आज nitish kumar यहाँ हैं और वो उनके सुरक्षित रहेंगे।
पिछले बार भी बातचीत हुआ था, पिछले बार भी BJP त्याग किया था, और फिर उसके बाद जो है ना उनको बुला भरा भला बुरा कहने के बावजूद फिर दोबारा ले आए हैं। क्या कहना चाहेंगे इनको?
देखिए, पत्नी जो है किसी की भी हो, अगर पति कहीं कहीं पर मजबूर हो जाता है तो जो पत्नी मजबूत होती है वो दूसरे पति को खोजने लगती है। आपने ये सुना होगा। तो BJP जो है उनको जो ले अपने तरफ लाई है, nitish kumar अपनी मर्जी से नहीं गए हैं। amit shah के पास nitish kumar का लाल का डायरी हाथ लग गया था। वो ऐसे देखा है कि रे नीतीश, ये हमर दूगो तोता तुम्हारे पास जाने वाला है और तुमको जेल में भेजेंगे, क्या कहना है? तो ये तुरंत कहा जी हुजूर आपकी जो मर्जी, हम दिल्ली आ रहे हैं, जैसा आदेश दीजिए। वो ललका डायरी को रोक दिया गया। और लालू जी भी अगर आज भाजपा से समझौता कर लें तो बिल्कुल ये भी लाभबाय साबुन से धो जाएंगे। इन पर एलिगेशन क्या है?
वॉशिंग मशीन में डाला क्लियर कर दे।
चारा घोटाला। समझ लीजिए बात को आप, चारा घोटाला। narendra modi जैसे amit shah, देश का दुर्भाग्य है कि तड़ीपार आज व्यक्ति हमारे देश का गृह मंत्री बना हुआ है। अब ये हम इससे ज़्यादा क्या कह सकते हैं। अटल बिहारी वाजपेयी भी थे BJP में, वो आदमी, उनकी मानसिकता, उनका सोच, उसको आज भी हम लोग सलाम करते हैं कि अटल बिहारी वाजपेयी मतलब अच्छे लोग थे, नो डाउट, इसमें कहने की जरूरत नहीं है।
लेकिन
दूसरी बात, जहां तक इन्होंने कहा 40 का चालीसों सीट लेंगे, बिल्कुल सही बोल रहे हैं, इस बात का मैं भी समर्थन कर रहा हूं कि BJP 40 का 40 सीट लेगी। अब कैसे ले लेगी भाई? चुनाव आयोग इनका है, ईवीएम इनका है, पैसा इनके पास है, पदाधिकारी इनका है, ईवीएम का सेटिंग एक की बार 400 पार। कौन नेता है? आप मुखिया का इलेक्शन लड़िएगा पंचायत में तो वो पहले जजमेंट किसी हाल में नहीं कर सकता है कि हम मुखिया बन गए, हम चेयरमैन बन गए।
लेकिन ये लोग पहले BJP वाले।
ये 400 पार, इसका मतलब है कि 350 ईवीएम इनका सेट है। अब पूरे भारत में इनको 50 सीट आने वाला, वो जो जीत के लड़ेंगे वो वोट से। जनता इन लोगों के साथ कहीं से नहीं है भैया। बारह सौ, साढ़े ग्यारह सौ, अब साढ़े दस सौ में सिलेंडर खरीद रहे हैं, और पहले क्या था, साढ़े चार सौ में मिल रहा था। रोजगार की बात इनसे कीजिएगा तो कहेंगे जवाहरलाल नेहरू, हमने मंदिर बना दिया, हमने मस्जिद ये कर दिया। रोजगार की बात पाइएगा तो यही जवाब आपको मिलेगा।
अच्छा, जिस पर आप लोग को लक लगा हुआ था कि मांझी जी आ जाएंगे तोड़ लेंगे उनसे, तो मांझी जी भी तो क्लियर कर दिए, बोले नहीं हम जहां वही रहेंगे।
हाँ। नहीं, अभी तो सब बोल रहे हैं कौन है कहाँ रहेंगे, हम तो ये नहीं बोल रहे हैं। अब भाई ज़्यादा समय तो है नहीं, कल कल फ्लोर टेस्ट है, कल दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा।
तो मात्र 24 घंटा बचा है,
कल या तो जनता विजयी होगी आ या नहीं तो संविधान हारेगा। यही दो चीज में एक चीज होने वाला है कल। तो अब उस पर हमको टिप्पणी ज़्यादा नहीं, ये गला धोप घोट करके संविधान का कोई आदमी अगर बलपूर्वक काम करे तो उसको जैसे
संविधान कैसे हार जाएगा? क्या देखिए बड़ा आरोप लगा रहे हैं BJP जो है।
अच्छा अच्छा एक एक बात बताइए, जहाँ पे हम लोग हैं simri bakhtiyarpur विधानसभा में, अगर ऐसा होता तो आप समझिए RJD जो है कभी यहाँ से चुनाव जीतती। ये कह रहे हैं कि RJD के उनासी विधायक हैं, कैसे हो गए उनासी विधायक? अगर लोकतंत्र में गला घोटा जाता इस तरह से अगर ईवीएम चेंज होता तो ये लॉजिकल बात है क्या? आपको लगता है कि हर स्टेट में BJP की ही सरकार है, हर हर जगह हर हर जगह ये हो रहा है? ये सब बकवास बातें हैं, फजूल बातें हैं। हम कह रहे हैं जनता को क्या चाहिए? विकास चाहिए। जनता को क्या चाहिए? मैंने एक अपने राष्ट्र का डेवलपमेंट चाहिए। और ये लोग जो है डेवलपमेंट से कहीं कोई लेना देना नहीं है, कहीं कोई बात नहीं है।
तो क्या लगता है विकास के मुद्दे पर BJP के लोग वोट दे रहे हैं?
<laughs> विकास के मुद्दे पर नहीं तो आज आज एक बात बताइए, narendra modi जी, आप देखिए एनएच को आप देखिए, ठीक है, नितिन गडकरी का डिपार्टमेंट देखिए, आप पूरा देश पक्ष विपक्ष सब उनकी तारीफ करता है। आज आप देखिए जब कोरोना का समय आया, जहां पूरा वर्ल्ड परेशान था, पूरा विश्व परेशान था, उस समय हमने अपने लोगों को बचाया ही वैक्सीन देके, पूरे वर्ल्ड को इस वैक्सीन को देने का काम किया। भारत की स्थिति अब वहाँ नहीं रह गई जहाँ कहीं कभी सोचा सो, सो, सोचते थे। आज भारत कहाँ से कहाँ चला गया। एक एक स्तर पर चिंता की जा रही है। एक समय था जो इनका राज था, उस समय जब लोगों को पेंशन दिया जाता था तो हाथ में पैसा देता था पेंशन, और कितना घोटाला हो जाता था। आज है, आज डायरेक्ट खाते में पैसा जाता है, आज जो सब्सिडी है डायरेक्ट खाते में जाता है। आप सारे चीज़ का स्थिति देख लीजिए, चाहे एजुकेशन देख लीजिए, हर स्तर पर जो डेवलपमेंट हो रहा है, जितना एम्स खुला, जितना माने आईटी केंद्र खुला, सारा चीज़ हर हर स्तर पर डेवलपमेंट।
तो वो तो कांग्रेस के टाइम से खुला हुआ आईटी केंद्र हो, एम्स हो, जो भी हो।
नहीं नहीं, अभी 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 आप देखिए ना, अभी जो है जितना केंद्र खुला है एम्स का, ठीक है, कांग्रेस के टाइम में भी था, लेकिन आप कितना बढ़ाए देखिए, हर हर सरकार का डेवलपमेंट क्या होता है, आप कितना किलोमीटर रोड बना रहे हैं प्रतिदिन।
हम्म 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 हम्म
आप देखिए क्या कि नितिन नितिन गडकरी के डिपार्टमेंट से कितना कितना रोड बना, कितना चीज़ हुआ।
हाँ, तो लोग उसको तारीफ भी कर रहे हैं।
अब अब एक चीज़ आप देखिए कि जब कोई कभी किसी ने चिंता की अंतिम व्यक्ति की, narendra modi जी ने चिंता की अंतिम व्यक्ति का कि भाई उज्ज्वला योजना के तहत गैस सिलेंडर गया, उज्ज्वला योजना के तहत चूल्हा गया, हर महिलाएं जो गोईठा पे बनाती थी आज वो है, आज हर व्यक्ति का खाता है, हर व्यक्ति का खाता है तो उसमें उसमें सब्सिडी जा रहा है, सारा चीज़ है। आज जो है किसान समृद्धि योजना है, किसानों के खाते में पैसा डायरेक्ट जा रहा है। सुकन्या समृद्धि योजना है कि अगर बच्ची जन्म लेती है तो उसके लिए उन्होंने वो सोच रहे। जब हमारी महिलाएं जो है रोड पर शौच के लिए बैठती थी उस समय क्या स्थिति थी देश का, जब प्रधान आदरणीय प्रधानमंत्री ने खुद से झाड़ू पकड़ा और पूरे देश में अगर शौचालय आज जिस स्तर पर बना है तो ये चिंता कर, किसकी चिंता की जा रही, आम व्यक्ति की चिंता की जा रही। ये चिंता कभी कोई कर रहा था क्या? आज सोचिए क्या कि जब उन्होंने कोरोना के समय में जब मजदूर का रोजगार छिन गया था तो हर घर में चूल्हा जलता रहे, इसके लिए उन्होंने फ्री राशन की व्यवस्था की। लेकिन वो परिस्थिति जब सब पूरे देश का जीडीपी नीचे चला आया था, आर्थिक संकट में पूरा देश था, आदरणीय प्रधानमंत्री narendra modi ने आज भी चिंता की है कि आज भी जो है आपको राशन फ्री फ्री हो रहा है हर घर का।
अरे महाराज, वो दो किलो राशन से कितना आप जो है वोट बटोरिएगा?
आप सीधा सीधा ये बताइए कि कल क्या कीजिएगा आप लोग, कल आप बचा पाइएगा सरकार को?
अच्छा, कल, कल, कल आपको हम गारंटी करते हैं इस मंच से, माने गारंटी करते हैं, ये लोग सिर्फ और सिर्फ जो है लालू जी कह रहे हैं खेला होवे खेला होवे, अरे क्या खेला होना है, जो खेला होना था भाई हो गया, अब कौन खेला के फेरा में आप हैं, अब आपका खेला ऑन रोड है।
नहीं, कहीं पारस का बयान तो अपने तरह जो खेला होना था हो गया, अब 24 में इलेक्शन में आप खेला दिखाएंगे।
नहीं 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 नहीं, ये खेला अब, अब जो, जो खेला होना था nitish kumar गए वहां, अब आप कौन सा खेला का बात कर रहे हैं, अब क्या खेला होगा?
हम्म, हम्म। कौन सा खेला की बात कर रहे हैं बताइए।
देखिए, विकास के बारे में रितेश जी ने बहुत समझाया दिया, मोदी जी ने ये विकास किया, वो किया, वो किया।
हम्म, हम्म,
अभी छः महीना पहले दरभंगा में एम्स बना था, रितेश जी की तबीयत जो खराब होगी, मोदी जी जो एम्स बनाए हैं वहीं इनको ले जाके हम एडमिट कराएंगे।
हाँ,
ऐसा ऐसा विकास मोदी जी ने किया। सिलेंडर की बात जहां तक करते हैं महिलाओं के देने के लिए, आप सिमरी चलिए उज्जवल योजना वाला शौचालय जो है टूटल का फूटल का, उसमें सिलेंडर रखा हुआ है और उसके ऊपर गोठा रखा हुआ है।
उज्ज्वला,
गोठा निकाल निकाल के महिला चूल्हा जलाती हैं। क्यों जलाती हैं? साढ़े दस सौ टका में सिलेंडर। अरे सिलेंडर बांटना तो बहुत आसान है भैया, वो तो आप दो करोड़ बांटते रहो, कोई दिक्कत नहीं है। गैसवा का दाम कम करा दो, गैसवा का काम। दूसरी बात, रितेश जी पेट्रोल खरीदते हैं एक सौ आठ रुपये लीटर, helal ashraf कितना में खरीदते हैं?
हाँ,
helal ashraf भी एक सौ आठ रुपये लीटर खरीदते हैं
108 रुपए चाहिए लेकिन फिर भी भाजपा चाहिए।
और एक सौ आठ रुपये वो खरीद रहे हैं।
हाँ,
तो सवाल ये है कि हमारे पास तो कोई वीडियो है नहीं जो हमको आएगा, हम दो सौ हो जाएगा तो खरीद लेंगे।
हाँ,
हमको तो जलता है, जलन होता है, तकलीफ होती है भैया, इतना महंगाई में हम क्या कर सकते हैं।
हाँ, हाँ,
कोई से कोई बात अरे आप बात करिएगा, वैचारिक बात करिएगा, यहाँ राजनीतिक बात करिएगा, पारिवारिक बात करिएगा, कोई, कोई नहीं, कोई बात क-, कैसे कर लीजिएगा, कोई बात
तो ये बात नहीं, नहीं, हम वो दूसरी बात हो गई जी, वो
हाँ,
किसी चीज को कहिएगा।
हम ये अब, अब हो सकता है ये अपने पत्नी पर ले लिए हम, लेकिन इनके पत्नी पर नहीं गए हैं। ये बात को हम बोल रहे हैं, पत्नी पर नहीं गए, हम वीडियो सीओ सब की बात कर रहे हैं।
हम्म, हम्म,
एक दूसरी चीज विका, वि,
अच्छा, क-, कल का देखिए हम बताते हैं, ये झूठ मूठ का बहला रहे, आपको कल का हम कंक्लूड करते हैं।
आप कल का आइए ना,
ये जो भी खेला होवे का बात है वो कुछ नहीं होना है, सीधा जो है nitish kumar मुख्यमंत्री होंगे। बिहार में एक अच्छे शासन का जो है जो, जो सिस्टम बना आप देख लीजिएगा। आदरणीय सम्राट चौधरी जी हैं वहाँ, उप मुख्यमंत्री हैं, विजय सिन्हा जी लोग हैं, आप देख लीजिएगा, आपको सब चीज़ दिखेगा कि सरकार कैसे चलती है। और ये लोग जब सोच रहे हैं मनसुआ पाले हुए हैं, कैसे आप जीतन राम मांझी को तोड़ दीजिएगा, कैसे जो है आप, अ, कांग्रेस ये इसके जदयू के विधायक को तोड़ दीजिएगा।
कह रहे विधानसभा अध्यक्ष देंगे ही नहीं इस्तीफा,
हाँ, विधानसभा अध्यक्ष इस्तीफा नहीं देंगे तो फ्लोर टेस्ट में साबित होंगे, उनको देना पड़ेगा। आप लिख लीजिए, सूरज जो, सूरज जो है पूरब से पश्चिम उग जाएगा, लेकिन यहाँ जो है फेल होने वाला नहीं है ये BJP. BJP अपने बहुमत से भी सात से आठ विधायक ज़्यादा होगा, और हमको लगता है कि उधर भी कई विधायक हैं जो स-, माने हिल रहे हैं कि उनको लगता है कि इधर, इधर पाला बदल लें।
कि इधर पाला बदल।
आखिर क्यों कांग्रेस ले गई बारह विधायक को, क्यों राजद समेटे हुआ है? डर तो इनको है कि कहीं हमारा विधायक जो है फ्लोर टेस्ट तो होना ही है, इनका उनासी विधायक रहेगा कि नहीं रहेगा इसकी चिंता इनको है।
BJP तो पास ही है, उसको तो जितना अपना विधायक, चूंकि देखिए हर आदमी कहीं ना कहीं चाहता है कि अच्छा शासन व्यवस्था, अच्छी बात हो, अच्छी व्यवस्था हो।
मैंने तोड़ने की बात तो दूर, अपना विधायक सेट कर।
जो RJD में भी विधायक है वो भी समझ रहे हैं, समझता कौन नहीं, पब्लिक को सब झेल रहा है। जो कांग्रेस के विधायक वो समझ रहे हैं, इसलिए ना कांग्रेस आज वहाँ लेके गई हुई है। उसको तोड़ने का क्या बात है, ये स्वतः जाने के लिए पड़े हुए हैं सब लोग।
<laughs> क्या?
देखिए, <clears throat> इनको बधाई देते हैं हम, ये जैसा बता रहे हैं कि फ्लोर टेस्ट में हमारी बहुमत है, तो हम इनको उस वक्त मान लेंगे कि हाँ वाकई आपकी सरकार बनने जा रही है कल।
हम्म हम्म
और क्या कहते हैं, विजय सिन्हा, सम्राट चौधरी उप मुख्यमंत्री, तेजस्वी जी मुख्यमंत्री बन जाएंगे, विजय चौधरी हट, वो हट जाएंगे विधानसभा अध्यक्ष।
हम्म
हम उस वक्त मानेंगे जब सम्राट चौधरी का मुरेठा खुल जाएगा, तब तब हम समझेंगे।
हम्म मैंने मैंने सम्राट चौधरी के मुरेठे में
हाँ, मुरेठा खोल देंगे तब हमको लगेगा कि हाँ बहुमत सिद्ध नहीं हो पाएगा।
कहीं ऐसा तो नहीं सेटिंग है, सेटिंग है कि JDU को ही हटा देना है बीच से।
और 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 कल आपको हम बुलाएंगे इसी मंच पे, इसी जगह, सुनिए, कल इसी मंच पे इसी जगह बुलाएंगे और आपके स्टूडियो में आपके कैमरा के सामने मैं रितेश जी को मिठाई खिलाऊंगा, हरेवा वाला काला जामुन, कि लीजिए फ्लोर टेस्ट कौन पास किया और कौन फेल किया आपको पता चलेगा।
सम्राट, सम्राट चौधरी जो है, ए,
लीजिए, आप तो गारंटी दे रहे हैं।
आप लिख लीजिए, राजद के लोग इस बात को लिख लें कि सम्राट चौधरी का मुराठा उसी दिन खुलेगा जिस दिन BJP का सीएम बिहार में होगा। इसको लिख लीजिए और इसको किसी सूरत पे, किसी एंगल पे ये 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 होगा और सम्राट चौधरी का मुराठा ऐसे नहीं खुलेगा।
इस पर जवाब हम देंगे, इस पर जवाब देंगे, हम इस पर जवाब देंगे, इस पर लाइए, इस पर हम जवाब देंगे।
इसका मतलब है कि वो JDU को JDU को गायब करने वाले हैं बीच से।
सुनिए, सम्राट चौधरी ने क्या कहा था कि जब तक nitish kumar को नहीं हटाएंगे तब तक हम ये है मुरेठा नहीं उतारेंगे पगड़ी।
इसका मतलब पूरा व्यवस्था कर लिए हैं।
सुनिए, nitish kumar को तो खुदे सरकार में ले आए, तो अब सवाल है कि अब सरकार में ले आए तो पगड़ी, आप बात को बदल रहे हैं, जुमला वाली बात देखिए आ गई है अपने।
हम्म
मोदी जी दो करोड़ जैसी रोजगार दे रहे थे, पंद्रह लाख रुपया हमारे अकाउंट में तो आ गया, पता ना आप लोगों के आया कि नहीं आया, हम अपना खा रहे हैं भैया, हमको कोई दिक्कत नहीं। एक वाहिद आदमी है पूरे
हाँ।
अरे वो जनधन का, वो जनधन का, ए, ए सुनिए, इनकी सरकार जो है कभी किसी के खाते में एक रुपया नहीं भेजी।
बिहार में, हिंदुस्तान में, जो पंद्रह लाख रुपया कह रहा कि आ गया।
हुआ जनधन का खाता खुला हुआ था, वो narendra modi का प्रयास था जिसके कारण कोरोना जैसे समय में मजदूर के खाते में भी पैसा गया था, मजदूर के खाते में गैस तक खरीदने का पैसा गया था। ये लोग क्या बात करेंगे, ये खाता था तब आप पंद्रह लाख की चिंता करें, इसकी चिंता क्यों नहीं कर रहे कि आज बिना किसी भ्रष्टाचार के वहां जा रहा है पैसा। आप कोरोना जैसे समय में हर घर में खाता था। आपको आपको बताते हैं, चूंकि हम ग्रामीण इलाका है, यहाँ के लोग जो दिल्ली में काम करते थे, इतना बड़ा माने नेक्सस चल रहा था कि वहाँ से लोग अगर दस हज़ार रुपया यहाँ भेजना चाहता था तो यहाँ डिलीवरी दिया जाता था, उसके बदले हज़ार दो हज़ार रुपया रख लिया जाता। उसको आप सोचिए, एक एक घर में खाता खुला है भाई, खाता में पैसा जा रहा है, आप उसका गलत ये कर रहे हैं हमको पंद्रह लाख रुपया क्यों नहीं रहा। आज टैक्स सारे चारों तरफ से टैक्स जो उगाई हो रहा है। क्या इन लोगों के समय में इतना टैक्स चोरी होता था? आज लोग स्वेच्छा से टैक्स दे रहे हैं। मो-, मोदी जी नोटबंदी किए, स्वेच्छा से लोग खड़े हो गए। आप सोचिए ना कि पूरे पूरे आ, आपको बता रहे हैं कि अभी जो जो चीज़ इस देश में नहीं हुआ, धारा 370, 500 बरस मंदिर को वहाँ जब सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर दिया तब ना, अरे लोकतांत्रिक देश से ऑर्डर दिया और वहाँ पर जो है ये स्वतः जो है पूरे भारत में जो है ऐसा इतना बड़ा ये नहीं हुआ होगा। दीपोत्सव जो है स्वतः स्फूर्त हो गया, उसमें सारे लोग थे। राजद के क्या कहेंगे कि यादव समाज के जो लोग हैं, हम तो सारे लोगों के बीच जाते हैं, सबसे ज़्यादा रामायण पाठ करने वाले यादव समाज के लोग हैं, सबसे ज़्यादा पूजा पाठ करने वाले, भगत करने वाले यादव समाज के लोग हैं, और वो भी राम को मानते हैं। लेकिन इनके नेता ने राम जैसे आदर्श को नकारा है, इसकी सजा इनको 24 में मिलेगी, इसके 25 में भी मिलेगी।
देखिए
जी, इलेक्शन तो ये मतलब वही रामे जी पर लड़ते हैं, इनको तो अपनी ताकत है नहीं। हम आपको ये बता देते हैं कि ये अभी इनके नेता मोदी जी कहते हैं कि राम जी आ गए। अभी कितना दिन पहले राम जी आ गए।
हम्म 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 हम्म
तो सवाल है भैया, हम तो जानते हैं कि राम जी बहुत पूर्व वर्ष पहले आ चुके हैं, उसका पूजा सब कर रहा है, हम भी आशा करते हैं कि राम जी हैं,
हम्म हम्म हम्म
अच्छा, क्यों नहीं गए अयोध्या क्यों नहीं गए?
लेकिन आप कह रहे हैं कि राम जी आ गए, तो इससे पहले ये सुनिए, इससे पहले इधर आइए, इससे पहले राम जी इसका मतलब नहीं थे यहाँ, राम जी नहीं थे, राम जी यहाँ नहीं थे, राम जी अब आए।
अरे अयोध्या क्यों नहीं गए बताइए ना, अयोध्या अयोध्या जाने से सब क्यों परहेज कर रहे थे, क्या दिक्कत था? अरे आपको निम, आपको निमंत्रण मिला, आप क्यों नहीं गए वहां?
मोदी जी कह दिए राम जी आ गए, तो ये कह रहे कि राम जी आ गए, वही होगा,
मतलब मोदी जी जो बोल देंगे वो।
नहीं नहीं, ये सारे सारे विपक्ष के लोग कोई नहीं गए।
मोदी जो कहेगा वही होगा। मोदी जी, मोदी जी पत्नी के बिना उस आस्था को किए, इनसे पूछिए कि वो सही था।
अच्छा, इनका सच्चाई आपको एक सच्चाई सच्चाई बताते हैं, विपक्ष को ये सूझबूझ ही नहीं है कि विपक्ष की भूमिका क्या होती है। विपक्ष को राम मंदिर, मेरे जैसा लोग अगर विपक्ष में होता तो राम मंदिर के भूमिका में अयोध्या सबसे पहले हम लोग पहुंचते। इनको राम से क्या लेना देना, आपको BJP से लेना देना। आप BJP का विरोध करिए, आप, आप उस जगह आमंत्रण मिलने के बाद भी नहीं
अच्छा अच्छा
लाइए लाइए
अच्छा अच्छा,
जा रहे हैं।
इधर आइए, सुनिए
आप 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 चुपचाप बोल दीजिए, हम किसी को नहीं बोलेंगे। एक बार बताइए, क्या अपने विधायक तक सीमित रहिएगा, दूसरे को तोड़िएगा राजद वगैरह को?
नहीं, तोड़ने का कुछ नहीं, स्वतः ये अभी ये स्थिति है, इतना मजबूत हो चुका है। अब आपको लगता है विपक्ष कुछ रह गया है? विपक्ष में इतना विखंडन है और भाजपा आज कहाँ किस रूप में तैयारी कर रही है आप सोच नहीं सकते।
नहीं नहीं, कल कल का बताइए।
नहीं, कल कुछ नहीं, कल आपको बता देते हैं, जितना 122 विधायक की जरूरत है, कम से कम 7 से 8 विधायक, अभी एक सौ, एक सौ अट्ठाईस उनतीस विधायक का टोटल माने ये जोड़ है, उसके बाद भी 4-5 विधायक ज़्यादा रहेंगे, आप ये देख लीजिएगा। इसके अलावे कुछ नहीं होगा। इन लोगों का जो मंसूबा है वो सपना चकनाचूर होने वाला है, कुछ नहीं है, बस बस है कि मीडिया में बने रहने के लिए ये बात बोल रहे हैं। इन लोगों को जो है लोकसभा की चिंता है, पता है कि विकेट साफ है, कुछ होना नहीं है, बस।
सुनिए, मीडिया किनका है? मीडिया हमारा नहीं है, मीडिया भी इन्हीं का खरीदा हुआ है, मीडिया भी इन्हीं का है। और कोरोना की बात रितेश जी बार बार करते हैं, कोरोना में रितेश जी कहाँ थे और इनके नेता सब कहाँ थे, उनसे पूछिए पहले। इनका भी अंतिम संस्कार, सॉरी मतलब हम ही लोग करते थे, डर से घर से नहीं निकलते थे ये।
ये तो हमारा हमारा भी अंतिम संस्कार करवा देंगे। <laughs> बताइए ये तो
कल, कल बोल रहे हैं कि पूर्ण बहुमत से हम तो आएंगे ही आएंगे, साथ में एक्स्ट्रा हम प्लेयर रखे हुए हैं।
अरे मिठाई खिलाएंगे कल इनको, कल इनको खोजने से आपको नहीं मिलेंगे, मोबाइल स्विच ऑफ रहेगा आपको। हम मैं, मैं भी बता देता हूँ, हम ये नहीं बोलेंगे ये एक सौ अट्ठाईस उनतीस कर रहे हैं, ये खरीद फरोख्त कर रहे हैं इसलिए इतना बोल रहे हैं, लेकिन कल इनका मोबाइल स्विच ऑफ रहेगा, ये कहीं नहीं नजर आएंगे, ये कल बेहोश रहेंगे, पानी पिला के होश में हम ही लाएंगे इनको।
हाँ।
देखिए, आप साफ तौर पर आपने सुना कि दोनों की जो बहस थी, कहीं ना कहीं एक तरफ BJP का जो दावा है वो साफ तौर पर कहा जा रहा है कि कल कोई सरकार कहीं जाने वाली नहीं है, सरकार पूर्ण रूप से हम बनाने वाले हैं। वहीं दूसरी तरफ राजद के लोग कह रहे हैं कि अब कल जो है BJP के लोग को हम मिठाई खिलाएंगे और जिस तरह से हमारी सरकार बनेगी कि BJP के लोगों को होश भी नहीं आने वाला है। तो खैर देखने वाली बात तो कल होगी, समय बहुत कम बचा है, अब देखने वाली बात तो कल ही होगी कि क्या होने वाला है नहीं होने वाला है, ये आने वाला समय बताएगा। वैसे हम फिर हम कल आपके साथ जुड़ेंगे नए एपिसोड के साथ, तब तक बने रहिए हमारे साथ।